वी सेक्शन के शॉर्टिंग में जो लोग फंस जाते हो तो ये वीडियो बस उन लोगों के लिए है जो वी सेक्शन का शॉर्टिंग मतलब जैसे भी करके शॉर्ट आउट नहीं कर पाते हो। तो देखो, ये वीडियो जो भी लोग देख रहे हो अभी, वीडियो पे जो भी उन लोग आ गए हो तो देखो, ये एक्सपर्ट लोगों के लिए भी है और जो बिगिनर्स हैं उनके लिए भी है। तो कभी कभार क्या है, हम कुछ कुछ बोर्ड में, सभी बोर्ड में, डेस्कटॉप motherboard में VRM सेक्शन का शॉर्टिंग को लेकर हम फंस जाते हैं। अभी किस तरह का शॉर्टिंग ये आता है तो स्टेप बाय स्टेप हम देखते हैं। तो देखो, ये एक बोर्ड है, ये फॉन्टेक का थर्टी वन नहीं, थर्टी सेवन का बोर्ड है अभी। मॉडल नंबर यहाँ पर कुछ है, ये देखो देखो G thirty seven one A one zero one, तो यही है। तो जी थर्टी सेवन कहेंगे इसको, थर्टी वन नहीं। तो इस बोर्ड में VRM सेक्शन में तो शॉर्टिंग है ही, और इसके बाद भी ये क्या हुआ, ये बोर्ड जो है एस एम पी एस मतलब ब्लास्ट हुआ, मतलब जलबान हुआ, उसके बाद इस बोर्ड का बहुत सेक्शन ख़राब हो गया। अभी यहाँ पर एक सेक्शन है, ये देखो ऐसी ये देख रहा था इस बोर्ड को लेके, यहाँ पर एक ये एक रेगुलेटर होगा या फिर जो भी है, या फिर कंट्रोलर आईसी कुछ होगा। ये उठा के मैंने कॉयल के ऊपर रख दिया है, देख सकते हो। ये आईसी भी बान हो चुका है, यहाँ पर एकदम कोने में बान हो गया है, पर इसका नंबर भी आ नहीं रहा है। आ, तो इसका तो स्कीमेटिक नहीं है अभी। ये आईसी का काम क्या है ये मुझे नहीं पता, ये आईसी को क्या बोलते हैं क्या है, पर मैंने बस रिमूव करके रखा है। पर इतना श्योर है इस कॉयल का जो सप्लाई है ये मिल नहीं रहा है बोर्ड में, पीसीएच का सप्लाई मतलब सॉरी ब्रिज का आईसीएच का सप्लाई मिल नहीं रहा है। अभी आईसी तो हम मैनेज करेंगे, बाद में देखेंगे, सेम टाइप का बोर्ड हुआ तो। अभी तो थर्टी सेवन का भी बोर्ड में ये कॉयल के साथ आने लगा है, मतलब हाई स्पीड करने के लिए बोर्ड को कुछ अपडेशन किया है कंपनी ने। तो कॉयल में वोल्टेज नहीं बन रहा है, वो चैप्टर अलग है, वो बाद में देखेंगे उसका केस स्टडी। तो अभी जो केस स्टडी मैं बना रहा हूँ, देखो ये जो है VRM सेक्शन में शॉर्टिंग में लोग अटक जाते हैं। अभी क्यों अटक जाते हो, अभी इस बोर्ड को देखेंगे तो ये वीडियो देखने के बाद बहुत सारा केस आप सॉल्व करेंगे इजीली। देखो अभी एक चीज़ दिखाता हूँ, ये लगाया, पावर दिया और एक कार्ड लगाते हैं, पोस्ट कार्ड, पोस्ट कार्ड लगाया। अभी एस एम पी में पावर देंगे। तो आपको अगर ये वीडियो नॉर्मल लग, लग रहा है तो प्लीज़ स्किप मत करो, ये नॉर्मल वीडियो नहीं है, इसको देखेंगे तो नॉलेज बढ़ेगा। पावर दिया, बोर्ड ऑन हो गया, पर एलईडी हमारा नहीं है क्योंकि VRM सेक्शन में जो है हमारा 12 वोल्ट सीपीयू का सेक्शन में जो पावर इनपुट मैंने खोल के रखा है। अभी देखो इसको अगर हम लगाएंगे तो बोर्ड ऑफ हो जाएगा। कहाँ गया, क्योंकि ये देखो ऑफ हो गया, ठीक है। मतलब VRM सेक्शन में हमारा शॉर्टिंग है, जब भी डाला टच करके एक आवाज़ आया, साउंड आया, उसके बाद बोर्ड ऑफ हो गया। अभी दोबारा हम इसको ऑफ करके जितने भी पावर डालेंगे तो ये ऑन नहीं होगा। तो अभी जो लोगों को लग रहा है कि मॉसफेट वगैरह शॉर्ट है, चलो वीडियो को स्किप करते हैं, तो भाई देखो मैं नॉर्मल वीडियो प्रोवाइड नहीं करता हूँ बेसिकली। अगर नॉर्मल वीडियो प्रोवाइड करता तो हर रोज़ दस बारह वीडियो अपलोड हो जाता। तो वीडियो दे रहा हूँ मतलब कुछ एक्स्ट्रा नया है कुछ, ठीक है, मतलब सीखने को कुछ मिलेगा, जो भी सीखोगे नया ही सीखोगे। और जिसको पता है वो तो पता है, जो लोग रेगुलर बेसिस काम करते हो उनको पता है। तो फिर से पावर दिया, अभी देखो ये बोर्ड दोबारा ट्रिगर नहीं लेगा। ये देखो दोबारा इसको ट्रिगर करेंगे तो ऑन ही नहीं होगा। अभी क्या है, इसको हटाते, इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ ये है इस बोर्ड में, अभी एक फर्स्ट मॉसफेट था, ये देखो ये वाला, तो ये हो गया फर्स्ट मॉसफेट हमारा, फर्स्ट फेट। फर्स्ट फेट सीपीयू को रिमूव कर लो। VRM सेक्शन में काम कर रहे हो तो सीपीयू को रिमूव कर लेना होगा, ठीक है। सीपीयू को इंसर्ट करके आप VRM सेक्शन में शॉर्टिंग चेक नहीं कर पाओगे, क्योंकि सीपीयू लगा रहेगा तो ये ओम्स आएगा, बीप भी करेगा। तो मल्टीमीटर देखने की ज़रूरत नहीं है। अभी ये जो मॉसफेट है, ये मॉसफेट का कॉन्सेप्ट ही कुछ ऐसा है, जो लोगों को नहीं पता है वो बार-बार गलती करेगा। इस मॉसफेट का कॉन्सेप्ट कुछ है ऐसा। तो ये देखो गेट, सॉरी ब्लर हो गया, गेट और सोर्स इसका शॉर्ट बताएगा। तो इसका मतलब ये नहीं कि पैड ख़राब है, हर वक्त हमको लगता है कि गेट और सोर्स शॉर्ट है तो गेट कहीं पर शॉर्ट है, ऐसा नहीं है। तो यही मॉसफेट यहाँ पर लगा था। अगर ये मॉसफेट को हम चेक करें तो मॉसफेट हमारा देखो ओके है, ये देखो बीप नहीं कर रहा है, ट्रिगर दूंगा, ये ट्रिगर दिया, अभी बीप करेगा, ठीक है। तो फिर से अगर मैं तो अभी उंगली नहीं रख सकता क्योंकि ग्लास पहना हुआ है, तो उंगली से टच करेंगे, इसको फ्रीज करेंगे, फ्री करेंगे तो फिर से ये ट्रिगर देना पड़ेगा, उसके बाद बीप करेगा। तो अभी इसको रख देते हैं, मॉसफेट हमारा ख़राब नहीं है। अभी केस बनता है हमारा, यहाँ पर जो सीपीयू का सेक्शन है, पावर जाता है जिसमें ट्वेल्व वोल्ट जाता है, ये ये देखो शॉर्ट है, कंटिन्यूअसली बीप है ज़ीरो ज़ीरो के साथ, ये देखो कंटिन्यूअसली बीप है।
ज़ीरो ज़ीरो के साथ, मतलब बोर्ड में शॉर्टिंग है। अभी कुछ लोग यहाँ पर फंस जाते हो, कुछ लोग मीन्स जो नया नया काम कर रहे हो, पर कहाँ पर फंसते हो देखो इस टाइप के केस में ध्यान से देखो, अभी से वीडियो स्टार्ट हुआ मेन वीडियो। तो इस तरह का केस में मॉसफेट कहीं पर भी शॉर्टिंग नहीं है मॉसफेट पे, ये देखो, सॉरी ये ब्लर हो रहा है बार बार, ये देखो मॉसफेट पे कहीं पर भी शॉर्टिंग नहीं है। ये करता है, ये ओम्स आ रहा है, ठीक है, बीप कर रहा है मतलब ओम्स आ रहा है, ये शॉर्टिंग नहीं है, शॉर्टिंग नहीं है। अभी यहाँ पर जो एस एम डी कैपेसिटर है उनमें भी शॉर्टिंग नहीं है। ये देखो ओम्स आ रहा है, ओम्स आ रहा है, ठीक है। मल्टीमीटर भी रख देता हूँ, थोड़ा सा आसान हो जाएगा। ये देखो जितने सारे यहाँ पर कैपेसिटर है, सॉरी ये कैपेसिटर नहीं है, ओम्स आ रहा है, देखा, ये देखो ओम्स आ रहा है, सॉरी मल्टीमीटर दिख नहीं रहा है, ये देखो ओम्स आ रहा है, मतलब शॉर्टिंग नहीं है, कोई भी मॉसफेट शॉर्टिंग नहीं। अब क्या है, लीकेज अगर मॉसफेट हुआ तो क्या होगा, ऐसे में लीकेज मॉसफेट में क्या होता है, अगर मॉसफेट लीकेज है अंदर से तो पावर दोगे तो नहीं चलेगा, पर मल्टीमीटर से ऐसे आप चेक नहीं कर सकते हो। मल्टीमीटर से कई एंगल से भी ये बीप नहीं करेगा, गेट टू सोर्स या फिर drain to source, drain to gate, ये बीप नहीं करेगा, कंटिन्यूअसली बीप नहीं करेगा, और करेगा भी तो कुछ टाइम करके ओम्स आएगा फिर बंद हो जाएगा, पर कंटिन्यूअसली बीप नहीं करेगा। अभी यहाँ पर तो कोई मॉसफेट शॉर्टिंग नहीं है। अभी रही बात ये पोलराइज कैपेसिटर, यही पर ही ज़्यादातर लोग फंस जाते हो, क्योंकि motherboard में वोल्टेज रेगुलेटर मॉड्यूल में जो ये पेपर पोलराइज कैपेसिटर होता है, यही कैपेसिटर शॉर्ट आता है, शॉर्ट शॉर्ट होता है, ठीक है। अभी इसको क्या हर एक को आप निकाल के ऐसे मल्टीमीटर से चेक करोगे तो शॉर्टिंग नहीं आएगा। इसके लिए एलसीआर मीटर चाहिए होता, मैंने कहा है अभी सभी के पास एलसीआर मीटर नहीं होता, वो बंदा क्या करेगा, हर एक कैपेसिटर को एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ये उठाएगा, कैसे चेक करेगा, मल्टीमीटर से चेक करेगा तो नहीं, फॉल्टिंग नहीं आएगा। तो अभी इसके लिए डीसी पावर सप्लाई की ज़रूरत है। अभी जिसके जिसके पास डीसी पावर सप्लाई नहीं है वो क्या कर सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकता है वो बाद में बताता हूँ आप क्या करोगे जो जिनके पास डीसी पावर सप्लाई नहीं। अभी डीसी पावर सप्लाई है भी तो तो भी एक दिक्कतें है। अभी फाइव एम्पेयर वाला अगर किसी के पास डीसी पावर सप्लाई है तो भी ये बोर्ड वो रेडी नहीं कर पाएगा, कर पाएगा हालांकि बहुत मतलब उसको इसमें टाइम देना पड़ेगा, सारा कैपेसिटर को ही रिमूव करके चेंज करना पड़ेगा, उसके बाद देखना पड़ेगा शॉर्टिंग है कि नहीं। तो देखो अभी इस केस में क्या बनता है, इस केस में हमारा बनता है ये तो शॉर्टिंग है, ये देखो, ये तो शॉर्टिंग है, कंटिन्यूअसली बीप कर रहा है, ये छोड़ नहीं रहा है। अभी मॉसफेट जो है हमारा एक भी शॉर्टिंग नहीं है। अभी इसको क्या करेंगे हम, पावर सप्लाई अगर आपके पास है तो फाइव वोल्ट वाला है तो उन लोगों के लिए क्या दिक्कतें होगा वो मैं दिखाता हूँ। देखो अभी इसमें थ्री वोल्ट सेट किया हुआ है, और भी बढ़ा देते हैं वोल्टेज। चलो five four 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 five volt. अभी देखो, अभी देखो इसमें थोड़ा सा देख लो यहाँ पर, ये देखो ये जो है ये लगा दिया, कितना वोल्ट है, five point one seven nine ampere consume कर रहा है। रेड एलईडी जल रहा है यहाँ पर जो है सीसी पे, कांस्टेंट करंट पे। तभी फाइव वोल्ट पे मैंने जब लगाया इसको सेट किया तो फाइव वोल्ट से क्या हो रहा है, ये दिया। अभी पॉजिटिव में एक को ग्राउंड देना है और यहाँ पर जो पॉजिटिव है एक पिन देना है। अभी पॉजिटिव में जब मैं फाइव वोल्ट दे रहा हूँ तो यहाँ पर कोई भी कंपोनेंट का कोई भी कुछ हीटिंग नहीं है, ठीक है। ये देखो फाइव वोल्ट, ये देखो फाइव वोल्ट ये ले लिया। फाइव वोल्ट लेने के बाद इसका यहाँ पर फाइव वोल्ट ये देखो फाइव पे चल रहा है अभी, five point one seven seven ये डालने के बाद आ गया, शॉर्टिंग दिखा रहा है। पर इसमें अभी देखो मैं उंगली दे के दिखा रहा हूँ, आपको समझ नहीं आएगा, इसके लिए मैं लिक्विड यूज़ कर रहा हूँ। देखो कोई भी कंपोनेंट में शॉर्टिंग नहीं है, कोर आईसी से लेके कॉयल, कैपेसिटर, देखो कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। अभी पास से देखो, एक से भी मतलब कोई भी शॉर्टिंग नहीं है कि आ, ये एब्जॉर्ब हो रहा है लिक्विड, ऐसा नहीं है। तो जिसके पास फाइव एम्पेयर वाला आ, मतलब डीसी पावर सप्लाई रहेगा वो भी इस बोर्ड को स-, मतलब रिपेयर करने में दिक्कतें आ जाएगा। अभी इसको क्या करना है, टेन एम्पेयर वाला अगर आपके पास है डीसी पावर सप्लाई तो इस तरह से आप शॉर्ट रिमूव कर सकते हो। अदरवाइज जो प्रोसेस है वो मैं बाद में दिखा बता दूंगा स्टेप बाय स्टेप। तो देखो इसको मैं फाइव के जगह पे अगर मैं यहाँ पर बढ़ा दूँ, इसको इंक्रीज कर दूँ, सिक्स सेवन सेवन तक कर दूँ। सेवन तक करने के बाद इसको ये एक कैपेसिटर, वो भी क्या है यहाँ पर जो है हमारा मतलब जो लिक्विड है वो एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है, पर उंगली अगर हम रखेंगे तो ये एक कैपेसिटर है जो हीट हो रहा है, ठीक है। ये वाला कौन सा अभी मैं देखता हूँ एक सेकेंड, कौन सा हीटिंग है, ये वाला, ये वाला कैपेसिटर में हीटिंग है, थोड़ा थोड़ा बहुत है, और भी बढ़ाएंगे टेन एम्पेयर करेंगे तो ये थोड़ा सा हीट बढ़ेगा।
तो यही है फंडा। अगर आपके पास फाइव वोल्ट का भी पावर सप्लाई है तो भी कुछ कुछ केस में आप फेल्यूर हो जाएँगे, क्योंकि ये पेपर कैपेसिटर कभी कभार होता है कि फाइव वोल्ट से काम नहीं बनता, हीटिंग आपको नहीं पता चलेगा। और अब जब भी पावर दे रहे हो तो आ, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, बार बार बोलता हूँ सबको, फिर भी बता रहा हूँ, इस तरह का एक ग्लास आँखों में पहना करें, क्योंकि ये ब्लास्ट होता है, ब्लास्ट होके सीधा ऊपर जाता है, ये ब्लास्ट होके सीधा ऊपर जाता है और इसका स्पीड मतलब रॉकेट की तरह होता है। अगर कहीं पर भी लगेगा तो आपको वहाँ पर डीप होके आपका जो स्किन है वो बर्न कर देगा, और आँख में लगा तो गया। तो देखो ये वाला कैपेसिटर, मतलब ये वाला कैपेसिटर जो है ये शॉर्टिंग है, ये वाला, ये वाला कैपेसिटर। तो इसको हम क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे, ठीक है। इसको रिमूव करने के बाद देखेंगे कि हमारा बोर्ड में कुछ चेंजेस है। यहाँ पर थोड़ा सा बर्न हो गया, यहाँ पर बर्न हुआ है कि क्या हुआ, एक सेकंड थोड़ा सा मुझे देखना है। नहीं नहीं, कुछ लगा है, कुछ लगा है। तो अभी देखो इसका शॉर्टिंग कैसे रिमूव करते हैं। लास्ट टाइम एक बार देखो, अभी भी शॉर्टिंग है और बोर्ड अभी भी नहीं चलेगा। ये देखो, सॉरी ये लग गया, ये देखो ज़ीरो के साथ चल रहा है, ठीक है। तो कैपेसिटर में अगर हम देखेंगे, ऐसे मल्टीमीटर से कैपेसिटर को चेक नहीं कर सकते, ऐसे मल्टीमीटर से कैपेसिटर को चेक नहीं कर सकते। तो अभी ये ज़ीरो आ रहा है, फाइव वन, ये ज़ीरो ज़ीरो आएगा, सारा पे ज़ीरो ज़ीरो आएगा, ठीक है। देखो सारा पे ज़ीरो ज़ीरो आएगा, ऐसे चेक नहीं कर पाओगे। तो इसको मैं रिमूव करता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ क्या लॉजिक है इसका। एक सेकेंड, ये वाला, इस ये हीट हो रहा था, ठीक है, ये वाला। अभी इसको रिमूव करने के बाद देखेंगे कि हमारा जो शॉर्टिंग था वो गया कि नहीं। सॉरी दिख नहीं रहा है।
ये वाला रिमूव कर दिया, ठीक है। अब इसको देख के आपको नहीं लगेगा कि ये ख़राब है, देखो बिल्कुल सही है, पर ये ख़राब है, ठीक है। अभी देखो, देखो शॉर्टिंग चला गया, गया चला, ये देखो चला गया, ज़ीरो एल आ गया। मतलब जिस एंगल से भी हम करेंगे, ये देखो ज़ीरो एल आ गया, ठीक है। ये देखो बीप करके ज़ीरो एल आ गया, मतलब ओपन लूप आ गया, ठीक है। तो अभी इसमें शॉर्टिंग नहीं है। अभी देखो इसमें अगर वही सीपीयू डालेंगे, कहाँ पर रखा है ये वाला सीपीयू डालेंगे और चलाएंगे तो हमारा बोर्ड रन करेगा, ठीक है। मतलब VRM सेक्शन का शॉर्टिंग जो है वो रिलीज़ हो गया है। अभी इस बोर्ड में और भी एक स्टेप काम करना है, वो, वो मैं बाद में देखूंगा, क्योंकि ये ऐसी अभी बोर्ड ढूंढना पड़ेगा, ऐसी अवेलेबल नहीं है मेरे पास। क्योंकि आईसी का अगर नंबर होता तो मैं किसी बोर्ड से मैनेज कर लेता, नंबर नहीं है तो सेम बोर्ड से ही लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये मॉसफेट तो नहीं है, अगर मॉसफेट होता तो अलग बात होता, क्योंकि ये आईसी है, ठीक है। कंट्रोलर आईसी भी हो सकता है और कुछ भी हो सकता है, अभी नहीं कह सकते ऐसे। तो देखो, तो यही लोग फंसते हो, क्योंकि पेपर पोलराइज कैपेसिटर में जो <clears throat> शॉर्टिंग आता है वो शॉर्टिंग अगर आपके पास टेन एम्पेयर का डीसी पावर सप्लाई नहीं है तो आप इजीली रिमूव नहीं कर सकते हो। अदरवाइज़ जिसके पास नहीं है उसका मैं बता रहा हूँ क्या करना है आप लोगों को। ये देखो पावर दिया और ये देखो चलाया। अभी देखो VRM सेक्शन में पावर डाला हुआ है, बोर्ड चल रहा है, ठीक है। पर यहाँ पर एलईडी नहीं आएगा क्योंकि इसका ये जो आईसी बान हुआ है ये ब्रिज काम नहीं कर रहा है, ठीक है, आईसी काम नहीं कर रहा है। ये जब तक काम नहीं करेगा तब तक यहाँ पर कोडिंग नहीं आएगा। तो ये आईसी भी चेंज करना होगा और भी देखना पड़ेगा इसके बाद और भी कुछ शॉर्टिंग है कि नहीं, क्योंकि एस एम पी एस बान होने के बाद ये बोर्ड भी एक ही साथ बान हुआ है। तो देखो VRM सेक्शन में अभी देखो पावर डाला हुआ है और बोर्ड चल रहा है हमारा, पर शॉर्टिंग जो था वो हट चुका है, ठीक है। VRM सेक्शन में जो शॉर्टिंग था बोर्ड चल रहा है। तो यही एक पोलराइज कैपेसिटर जो था, ये शॉर्ट था। तो ऐसे चेक करेंगे तो मल्टीमीटर से नहीं होगा। तो किसी एक वीडियो में दिखाएँगे ये कैपेसिटर शॉर्टिंग कैसे चेक करते हैं सी एल सी आर से। तो वीडियो इतना ही रखते हैं और ये बोर्ड अगर ये ऐसी मिले तो इसके ऊपर और एक वीडियो बनाएँगे, ठीक है। तो मेनली ये वीडियो था वी के केस स्टडी के ऊपर। तो बोर्ड अभी चल रहा है, देखो शॉर्टिंग हट चुका है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट केस स्टडी पे। अगर वीडियो अच्छा लगे, आप कुछ नया सीखे हो तो फ्रेंड सर्कल दोस्तों के साथ शेयर करो। जय हिंद।